आठ नंबर चैप्टर है चिकित्सा स्थान का भगंदर चिकित्सा। तो तीन नंबर श्लोक में आप देखिए, पंच भगंदरा व्याख्याता तेषु असाध्या शंभुकावर्त शल्य निमित्तश्च एति शेषा कृच्छ साध्या। आपको भगंदर बताए थे पांच टाइप के जो निदान स्थान है उसमें, तो उसमें जो शंभुकावर्त है मतलब तीनों दोषों की वजह से जो हो रहा है त्रिदोषज है जो वो, और शल्य से मतलब जो क्षतज था या उन्मार्गी भगंदर जिसको हम बोलते हैं वो असाध्य है। बाकी जो बच गए हमारे तीन वो कष्ट साध्य होते हैं। नेक्स्ट है चार नंबर श्लोक की हिंदी में ही देखेंगे हम। भगंदर पीड़िका से पीड़ित अपक्व पीड़िका वाले रोगी की चिकित्सा तर्पण से लेकर विरेचन पर्यंत ग्यारह विधानों तक करनी चाहिए। हम पढ़ के आ चुके हैं व्रण है जो उसके षष्ठी उपक्रमों के बारे में। तो ये जो षष्ठी उपक्रम है हमारे, उनमें से जो पहले ग्यारह होते हैं उनको कराने का विधान बताया जब अपक्व है पीड़िका। जब पक्व हो जाए तो रोगी को स्नेहन करके अवगाहन स्वेदन देना है, शैया पर बिठाना है और फिर क्या करना है, रोगी को बांधकर प्राचीन अर्वाचीन भगंदर की परीक्षा करके एशनी के द्वारा उसको थोड़ा सा ऊपर हटाकर शस्त्र से काट देने को बोला। और फिर नीचे देखिए सेकेंड लाइन में भगंदर को देखकर अग्नि और क्षार कर्म या सभी भगंदरों की सामान्य चिकित्सा यहाँ पे बोल दी गई है। फिर हमारा आता है शतपोनक। ये नॉर्मल सभी की बोली कि आपने अगर अपक्व है तब आप जो व्रण के उपक्रम बोले गए हैं ग्यारह वो करो। उसके बाद अगर पक्व हो गई तो पहले स्नेहन दो, फिर स्वेदन दो, फिर उसको क्या करो, शस्त्र से काट दो, अग्नि क्षार कर्म करो, ये सभी में कर सकते हैं। फिर विशेष चिकित्सा सभी में क्या करनी है, मतलब स्पेसिफिकली शतपोनक में क्या करेंगे, उष्टग्रीव में क्या, वो बताए हैं। आठ नंबर श्लोक के नीचे हिंदी में देखिए आप, सुशिक्षित वैद्य को शतपोनक मतलब जिसमें बहुत सारे स्पोर्स होते हैं, छिद्र युक्त जो होती है शतपोनक, उस भगंदर में नाड़ियों के मध्यम में व्रण बनाना चाहिए और इस व्रण के भर जाने पर शेष नाड़ी के जैसी और दूसरे से संबंधित नाड़ियों को अनेक प्रकार के व्रण से बहाना। जो वैद्य एक दूसरे से संबंध रहित नाड़ी में एक प्रकार का व्रण बनाता है वह व्रण को फैला देता है, गुदा को विदीर्ण कर देता है। फिर इसी जहां पे एंड हो रहा है लास्ट लाइन में, इसलिए शतपोनक भगंदर में व्रण को चौड़ा नहीं करना चाहिए। मल्टीपल शतपोनक का मतलब क्या है कि मल्टीपल फिस्टुला बन गए हैं, तो उसका जो ट्रीटमेंट है वो आपको दस नंबर श्लोक को हाईलाइट करना है, वही आपसे पूछा जाता है। अर्ध लांगलक छेद कार्यो लांगलको अपि वा सर्वतो भद्रो वा अपि कार्यो गोतीर्थ अपि वा। आप इसको याद रख सकते हैं, S L A G slag, सर्वतोभद्र, लांगलक, अर्ध लांगलक और गोतीर्थ, इस तरीके के व्रण बनाने को बोला है। जो शतपोनक भगंदर है उसमें ये ट्रीटमेंट आया है चार प्रकार का, आपको याद रखने हैं नाम।
फिर ग्यारह नंबर श्लोक को हिंदी में हम देखेंगे फर्स्ट लाइन लास्ट में, सुकुमार और भीरु व्यक्तियों का शतमोनक भगंदर कष्ट साध्य है, उसमें वेदना और श्राव को बंद करने के लिए हाईलाइट करना, स्वेदन का प्रयोग शीघ्र कराना चाहिए। फिर नेक्स्ट है हमारा 22 नंबर श्लोक की हिंदी है, हिंदी में लिखा हुआ है उष्टग्रीव जो भगंदर होता है उसका ट्रीटमेंट। उष्टग्रीव में आप देखिए क्या बोला, एषण करके मतलब प्रॉबिंग करके व्रण में चीरा लगाकर क्षार कर्म करना और दुर्गंधित मांस को निकालकर हाईलाइट करना अग्नि कर्म श्रेष्ठ नहीं है। अग्निर अत्र न पूजित, आपको पूछेंगे कौन से भगंदर में अग्निर अत्र न पूजित, अग्निकर्म नहीं कराते। उष्टग्रीव में आपको आपका दोष पता होता है क्या है, यानी पित्त दोष है मेनली उष्टग्रीव में, तो आप अग्निकर्म जो है वो नहीं कराते ऐसे पेशेंट में। करना क्या है, उष्टग्रीव भगंदर में तिलों को पीसकर घृत मिलाकर लेप करना है। फिर देखिए फोर्थ लाइन में तीसरे दिन पट्टी खोलकर पित्त और ताप को दूर करने वाली औषधियों से व्रण का शोधन करें और रोपण कराना चाहिए। फिर हमारा बताया गया है तेईस से लेके छब्बीस नंबर श्लोक तक परिश्रावी भगंदर के बारे में। तो इसमें चौबीस नंबर श्लोक की सेकंड लाइन को आप हाईलाइट कर लीजिएगा, सुखोष्णेन अनुतेलेन सेचित गुद मंडलम, यानी जो गुद मंडल है उसको अणु तेल से सेचन देना है। पहले तो हिंदी में भी आप इसको पढ़ सकते हैं, फर्स्ट लाइन में शस्त्र से काटकर क्षार या अग्निकर्म से जला दिया और फिर सुखोष्ण जो अणु तेल है उससे गुद पर क्या करना है, सेक करना है। तो आपने हाईलाइट किया अणु तेल से सेचन करना, वो परिश्रावी में बोला हमारा। फिर 26 नंबर श्लोक है जो उसकी सेकंड लाइन को हाईलाइट कर लीजिएगा आप, गतिम अन्वेषण शस्त्र छिन्यात खजूर पत्रकम को आपने हाईलाइट किया और नेक्स्ट लाइन में चंद्र अर्ध चंद्र चक्रम च सूची मुखम वा मुखम, मतलब आप हिंदी की देखिए फोर्थ लाइन में शस्त्र से खजूर के पत्ते की आकृति का हाईलाइट करना, खजूर पत्र सदृश जो आप चीरा लगाते हैं वो किसमें, परिश्रावी में बोला, चंद्रमंडल जैसा, सूची मुख जैसा या वांग मुख चीरा लगाने को बोला गया है। इसके बाद जब वो शोधन कराने के बाद जो है वो तीक्ष्ण विरेचन कराने को बोला, अग्नि अक्षार कर्म और शोधन कराने को बोला। तो आपको याद रखना है चिकित्सा में शतपोनक में आपने चार प्रकार का जो है वो व्रण बनाना था, अर्धलांगलक मतलब सर्वतोभद्र, लांगलक, अर्धलांगलक और गोतीर्थ। फिर उष्टग्रीव में अग्निकर्म श्रेष्ठ नहीं है। परिश्रावी में आप अणु तेल से गुदमंडल का सेचन करते हो और शस्त्र से खजूर पत्र जैसा, चंद्रमंडल तुल्य, सूची मुख और अवांग मुख चीरा लगाते हो। नेक्स्ट हमारा आता है इसमें थर्टी टू नंबर श्लोक में आप हाईलाइट कर लीजिए, थर्टी टू, कृमिघ्नम च विधिम कुर्यात शल्य नयनम वा, यानी व्रण के अंदर से जब शल्य निकालने का उपाय और कृमिनाशक चिकित्सा करें। ये किसमें, आगंतुज जो हमारा भगंदर होता है, उन्मार्गी भगंदर है, उसके लिए बोला। तो आप हिंदी में देखिए थर्टी टू नंबर श्लोक के नीचे बोला, बुद्धिमान वैद्य आगंतुक जो भगंदर है उसमें नाड़ी को शस्त्र द्वारा यत्न पूर्वक काटकर जामुन के फल के जैसा के समान जो अग्नि वर्ण वाली शलाका है या तप्त शलाका, उससे व्रण बनाना है। और हाईलाइट करना व्रण के अंदर से शल्य निकालने का उपाय और कृमिनाशक चिकित्सा करें। थर्टी थ्री नंबर श्लोक में आप हाईलाइट कर लीजिए, यह आगंतुज भगंदर असाध्य है। फिर इसी लाइन में लास्ट में त्रिदोषज भगंदर को भी असाध्य बोला गया है, आपने हाईलाइट किया। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी वन नंबर श्लोक में देखिए, फिफ्टी वन, फिफ्टी वन की सेकंड लाइन में एतद ही स्यंदनम तेलम को हाईलाइट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। स्यंदनम तेलम, स्यंदनम तेलम ऐसे करके लिखा, तो ये भगंदर का रोगाधिकार है, आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्या करता है, भगंदर में शोधन करेगा, रोपण करेगा, व्रण की जो त्वचा उसको मतलब नॉर्मल कलर देने का काम करता है, ऐसा बोला। फिर है हमारा फिफ्टी थ्रू, फिफ्टी थ्री की हिंदी में देखिए, यंत्र प्रयोग को जानने वाले वैद्य अर्श यंत्र से ओष्ठ को छिद्र से ऊपर पकड़कर अर्ध चंद्राकार रूप में भगंदर को अंदर प्रवेश करें। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी फोर नंबर श्लोक में व्यायामम मैथुनम कोपम पृष्ठयानम गुरुणी च संवत्सरम परिहरेद उपरूढ़ व्रणो नरा। यानी क्या बोला गया है, भगंदर के व्रण भर जाने पर भी, मतलब आपने किसी पेशेंट को भगंदर था, फिस्टुला नैनो था, आपने ट्रीट किया, तो ट्रीट करने के बाद भी, मतलब व्रण उसके भर गए, उसके बाद भी रोगी को व्यायाम, मैथुन, क्रोध, घोड़े आदि की सवारी या भारी भोजन का एक वर्ष तक त्याग कर देना चाहिए, ऐसा बोला गया है। ये आपने हाईलाइट किया। तो ये हमारा एट्थ नंबर जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है।